आज हम बनाएंगे ये बहुत ही टेस्टी और मेरे घर में सबकी favourite mini paneer tikka breads. देखने में ही आप देख रहे हो ना कि कितनी यमी और क्यूट लग रही हैं ये, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। ये बच्चों से लेकर बड़ों तक सबको बहुत ज़्यादा पसंद आती है और अगर आपके घर में मेहमान आए और आप इसे एक बार ट्राई करवाइएगा, ये सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। तो फटाफट से इसकी रेसिपी को शुरू कर लेंगे और अगर रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो इसके लिए सबसे पहले हम इसका आटा लगाएंगे, जिसके लिए बोल में डालेंगे एक चौथाई कप हल्का गर्म यानी कि गुनगुना पानी और साथ में इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच चीनी, थोड़ा सा मिक्स करेंगे इसे और फिर इसमें डाल देंगे एक छोटा चम्मच एक्टिव ड्राई Yeast. तो बस इसे हल्का सा मिक्स करके अब इसे ढककर दस पंद्रह मिनट के लिए एक साइड पर रख देंगे। इतनी देर में ये जो Yeast है ना, ये अच्छे से एक्टिवेट हो जाएगा। तो आप देख रहे हो कि काफ़ी अच्छे से बबल्स आ गए हैं इसके ऊपर और इसका जो पानी और बबल वाला पोर्शन है ये इस तरह से अलग दिखाई दे रहा होगा आपको। अगर आपका Yeast इस तरह से एक्टिवेट नहीं हुआ है तब आपको उसको यूज़ नहीं करना है, क्योंकि इसका मतलब है कि वो पुराना है या फिर वो ख़राब हो चुका है, तो आप उसको यूज़ मत करिएगा। इसके बाद अब हम एक बड़े से बर्तन में डालेंगे एक कप मैदा। आप चाहो तो गेहूं का आटा भी ले सकते हो या दोनों को मिक्स करके भी ले सकते हो। और साथ में इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच या फिर टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, थोड़ा सा मिक्स करेंगे इसे। और इसमें अब हम डाल देंगे अपना ये Yeast वाला मिक्सचर। और इसे ना पहले आटे में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसके बाद अब इसका आटा गूंथेंगे, जिसके लिए हल्का सा गर्म पानी लिया मैंने। और इसके साथ ना अब हम इसका एकदम नरम सा dough बना लेंगे। तो इस dough को मैंने बाइंड कर लिया है। और इसके बाद ना अब हम इसे तीन चार मिनट के लिए हल्का सा गूंथ लेंगे, जैसे हम अपने नॉर्मल आटे को गूंथते हैं। बस इसको गूंथने के लिए आप एक हाथ से इस तरह से पकड़ के दूसरे हाथ से इसे इस तरह से स्ट्रेच करते हुए गूंथ लेंगे। तो तीन चार मिनट तक गूंथने के बाद एकदम सॉफ्ट नरम dough तैयार हो गया है। अब इसके ऊपर एक छोटे चम्मच जितना ऑयल ऐड करेंगे और इसे एक मिनट तक और गूंथ लेंगे। तो बस हमारा ये dough तैयार हो गया है। अब हम इसको ना इस तरह से अंदर की तरफ टक करते हुए एक बॉल की शेप में ले आएंगे और इसे अब हम एक बोल में रख देंगे, जिसके लिए बोल को भी पहले ऑयल से ग्रीस कर लेंगे और फिर इसमें ये dough रख के इसको भी हल्का सा ऊपर से ऑयल से ग्रीस करेंगे और इसे ऊपर से कवर कर देंगे बोल को। मैं क्लिंग रैप से यानी कि प्लास्टिक रैप से कवर कर रही हूँ, आप फॉइल पेपर से इसे कवर कर सकते हो। और इसे ना अब हम फर्मेंट होने के लिए यानी कि रेस्ट करने के लिए रख देंगे तब तक जब तक कि ये जो dough है ना ये अपने साइज़ से डबल हो जाएगा। अच्छा, ये वाला जो इसकी फर्मेंटेशन है ये बेसिकली आपके यहाँ पे टेम्परेचर कैसा है उस पर डिपेंड करेगा। सर्दियों में ये थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लेगा, अगर गर्मी है तो एक डेढ़ घंटे में ये अच्छे से डबल हो जाएगा। और हाँ, अगर आप इसे किसी गर्म जगह पर रख दोगे ना तो ये और भी जल्दी राइज हो जाएगा। तो जब तक हमारा ये dough तैयार हो रहा है तब तक हम इसके लिए स्टफिंग को तैयार कर लेंगे, जिसके लिए बोल में लेंगे दो बड़े चम्मच सरसों का तेल यानी कि मस्टर्ड ऑयल। इस तेल में ना थोड़ा सा स्मोकी फ्लेवर रहता है और इस अपनी स्टफिंग को हल्का स्मोकी फ्लेवर देने के लिए मैं इसमें मस्टर्ड ऑयल यूज़ कर रही हूँ। आप इसकी जगह वैसे कोई भी और रिफाइंड ऑयल ले सकते हो। तो सबसे पहले इसमें एक बड़ा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे और इसे तेल में थोड़ा मिक्स कर लेंगे ताकि मिर्ची जो है ये अपना कलर रिलीज़ कर दे तेल में। तो इसके बाद अब हम इसमें बाकी के मसाले ऐड करेंगे, जिसमें मैं डाल रही हूँ आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई छोटा चम्मच गरम मसाला, आधा छोटा चम्मच काला नमक, एक छोटा चम्मच चाट मसाला, आधा छोटा चम्मच या फिर टेस्ट के अकॉर्डिंग नॉर्मल नमक, आधा बड़ा चम्मच इसमें डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट, आधा बड़ा चम्मच सूखी मेथी और आधा नींबू का रस डाल देंगे। और इसके साथ ही हम इसमें चार से पाँच बड़े चम्मच अच्छे से भरकर दही ऐड करेंगे। दही थोड़ी सी गाढ़ी वाली यूज़ करिएगा इसमें। तो बस इस सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। अच्छा, साथ ही में ना मैं इसमें एक छोटा चम्मच जितना भुना हुआ बेसन भी ऐड कर रही हूँ, ये हल्का सा इसको टेक्सचर देगा। तो बस इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे और इसके बाद अब हम इसमें सब्जियां ऐड करेंगे, जिसके लिए मैं इसमें डाल रही हूँ ये तकरीबन 150 ग्राम पनीर। इसको मैंने छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। और एक छोटे से साइज़ का प्याज जिसे बारीक कट करके लिया है, एक छोटे से साइज़ की शिमला मिर्च, जिसमें मेरे पास ये लाल वाली शिमला मिर्च थी, थोड़ी सी ये डाल रही है मैंने कलर के लिए, और थोड़ी सी हरी वाली शिमला मिर्च डाल रही हूँ मैं। अगर लाल पीली शिमला मिर्च नहीं है तो आप इसे स्किप कर सकते हो, आप इसकी जगह टमाटर भी ऐड कर सकते हो, बस टमाटर के बीज को निकाल लीजिएगा। तो बस सारी सब्जियां ऐड करके अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो हमारे ये मैरिनेटेड सब्जियां तैयार हो गई हैं। अब हम इसे आधे घंटे के लिए एक साइड पर रख देंगे ताकि ये मैरिनेशन को अच्छे से अब्जॉर्ब कर लें। इसके बाद अब हम इसके लिए एक क्विक सी सॉस बनाएंगे, जिसके लिए बोल में डालेंगे दो बड़े चम्मच मेयोनीज़ और साथ में ना एक बड़ा चम्मच मैंने इसमें अमूल फ्रेश क्रीम ऐड की है, इसे आप स्किप भी कर सकते हो। दो बड़े चम्मच डाल देंगे हॉट एंड स्वीट सॉस और एक बड़ा चम्मच मैंने डाला टमाटो केचप। तो बस इसे मिक्स करेंगे और हमारी ये क्रीमी सॉस तैयार हो गई है। तो इसे एक साइड पर रखेंगे। और इसके बाद अब हम इसके लिए एक सैलड बनाएंगे, जिसके लिए बोल में डालेंगे एक छोटे साइज़ का स्लाइसेस में कटा हुआ प्याज और साथ में ना आधा कप जितना मैंने इसमें लेट्यूस लीफ यानी कि सलाद पत्ता लिया है बारीक काट कर, और साथ में डालेंगे दो बड़े चम्मच मेयोनीज़, एक चौथाई छोटा चम्मच नमक, एक चौथाई छोटा चम्मच डाल देंगे काली मिर्ची और पाँच से छः ड्रॉप्स डाल देंगे नींबू का रस। तो बस इन सारी चीज़ों को मिक्स करेंगे। अच्छा, अगर आपके पास ये सैलेड लीव्स नहीं है तो आप इसकी जगह पत्ता गोभी भी ले सकते हो, उसे बारीक काट लीजिएगा। तो बस हमारा ये सैलेड भी तैयार हो गया है, इसे एक साइड पर रख देंगे। आ, इसके बाद अब ये जो पनीर या सब्जियां हमने मैरिनेट करके रखी थी, इसे रखे हुए आधा घंटा हो गया है। अब हम इन सब्जियों को पका लेंगे, जिसके लिए पैन में एक बड़ा चम्मच तेल को गर्म करेंगे और फिर इसमें डाल देंगे अपना ये मैरिनेटेड सारी सब्जियां। अच्छे से ये जो मसाला डाला था ना हमने, ये भी डाल दीजिएगा इसमें। और इसे बस इस तरह से अब हम मीडियम फ्लेम के ऊपर चलाते हुए पका लेंगे। तब तक पकाएंगे जब तक कि ये जो सब्जियां हैं ना ये अपना ऑयल रिलीज़ कर देंगी। तो बस तीन चार मिनट तक ही पकाया मैंने इसे और अब आप देख रहे हो कि इसके साइड से ऑयल रिलीज़ हो गया है। तो हमारा ये paneer tikka की स्टफिंग तैयार हो गई है। अच्छा, अब इसमें ना मैं दो स्लाइसेस ये चीज़ की ऐड कर रही हूँ, ये ऑप्शनल है, आप चाहो तो स्किप कर सकते हो या फिर इसकी जगह अपना मनपसंद कोई और चीज़ डाल सकते हो। तो इसे अब हमने मिक्स किया जब तक इस चीज़ अच्छे से मेल्ट हो गया है। तो इसी के साथ हमारी ये paneer tikka की स्टफिंग तैयार हो गई है। गैस को मैंने बंद कर दिया है। अच्छा, इसके बाद ना अब इस स्टफिंग को मैं थोड़ा सा स्मोकी फ्लेवर दे रही हूँ, जिसके लिए सबसे पहले इस तरह से ना इसके सेंटर में थोड़ी सी स्पेस बना के इसमें कोई भी स्टील या फिर एल्यूमिनियम की छोटी सी इस तरह की कटोरी रख देंगे। आ, इसके बाद अब हम थोड़ा सा कोयला लेंगे और इसे ना अच्छे से गर्म कर लेंगे। बिल्कुल छोटा सा एक छोटा पीस दिया कोयले का मैंने, तो मैं इसको अच्छे से गैस पर गर्म कर रही हूँ। तो गर्म करने के बाद अब हम क्या करेंगे कि इस कोयले को डाल देंगे इस कटोरी में और इसके ऊपर से ना थोड़ा सा देसी घी डाल देंगे और साथ के साथ इसके ढक्कन को बंद कर देंगे। अच्छा, ढक्कन में अगर कोई इस तरह से होल है तो उसे भी कवर करके रखिएगा। तो बस इस तरह से हम इसे पाँच मिनट के लिए रखा रहने देंगे। अच्छा, गैस की फ्लेम को मैंने बंद रखा हुआ है।
अच्छा, ये वाला जो स्मोकी फ्लेवर देने वाला स्टेप है ना, ये ऑप्शनल है, आप चाहो तो इसे स्किप भी कर सकते हो, तब भी आपकी स्टफिंग बहुत ही ज़्यादा यमी लगेगी। तो बस पाँच सात मिनट तक रखने के बाद ये जो अंदर स्मोक बनी थी वो सारी निकल गई है और इसी के साथ हमारा ये स्मोकी क्रीमी paneer tikka तैयार हो गया है। तो बस स्टफिंग भी तैयार हो गई है, इसे एक साइड पर रख देंगे। आ इसके बाद अब हमने ये जो dough बना कर रखा था, अब आप देख रहे हो कि ये पहले से डबल हो गया अपने साइज़ में, कितना अच्छे से फूल गया है ये। और मुझे इसे रखे हुए तकरीबन डेढ़ घंटा हुआ था, क्योंकि मेरे यहाँ पर थोड़ी गर्मी पड़नी शुरू हो गई है, तो डेढ़ घंटे में ये dough इस तरह से डबल हो गया है। ये बेसिकली आपके घर के टेम्परेचर के ऊपर डिपेंड करेगा। तो आप देख रहे हो कि इसमें बबल्स भी हैं, अच्छे से ये एक्टिवेट हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले इसको पंच करेंगे ताकि एक्स्ट्रा एयर जो है वो निकल जाए। आ, इसके बाद इस dough को ना हम एक मिनट के लिए दोबारा से मथ लेंगे, यानी कि नीड कर लेंगे। तो बस फाइनली dough तैयार हो गया है। अब इस dough को हम बेल लेंगे। तो इसके लिए किसी भी फ्लैट सरफेस के ऊपर पहले थोड़ा सा सूखा मैदा डस्ट करेंगे और फिर इसमें से थोड़ा सा dough लेकर इसे हमें बेल लेना है। बहुत ज़्यादा पतला नहीं करेंगे, आधे इंच की थिकनेस जितना बेल लेंगे हम इसे, क्योंकि हमें बाद में इसके अंदर स्टफ़ करना है तो थोड़ी सी थिकनेस रखेंगे हम इसकी। तो इसे बेलने के बाद अब हम इसे राउंड शेप में कट करेंगे, जिसके लिए मैंने नॉर्मल स्टील की कटोरी ली है। इसे हल्के से मैदे में डिप करेंगे और फिर इस तरह से इस dough को कट कर लेंगे। तो एक बार में जितनी भी डिस्क या इस तरह की छोटी छोटी सी रोटी आप इसमें से निकाल सकते हो उतनी कट कर लीजिए। तो इस तरह से मैंने ये तीन डिस्क बना ली हैं। अब एक्स्ट्रा मैदे को हटाकर इसे हम वापस से रीयूज़ कर लेंगे। तो इस तरह से सारे dough को पहले तैयार कर लेना है। और इसके बाद अब हम इसे सेक लेंगे, जिसके लिए मैंने यहाँ पर ये एक तवा लिया है। गैस की फ्लेम को ऑन करके इसको बिल्कुल लो के ऊपर रखेंगे। हल्का सा जैसे ही तवा गर्म होगा इसके ऊपर अब हम डाल देंगे अपनी ये छोटी छोटी सी रोटी। तो बस कुछ भी तेल मक्खन कुछ नहीं लगाना है, बस इस तरह से सीधा इसे डाल देना है और बिल्कुल लो फ्लेम के ऊपर ही रखेंगे तवे को। एक डेढ़ मिनट तक वेट करेंगे। आप देखोगे कि ये अच्छे से फूलनी शुरू हो जाएगी और एक डेढ़ मिनट के बाद अब हम इसकी साइड को पलट लेंगे। आप देख रहे हो कि हल्के हल्के से स्पॉट्स आ गए हैं इसके ऊपर। तो इसी तरह से दूसरी साइड से भी एक डेढ़ मिनट तक सेक लेना है। तो एक बार मैं साइड से भी आपको चेक कराती हूँ इसे। तो आप देख रहे हो कि कितना अच्छे से फूल गए हैं ये। तो इसका मतलब है कि dough बहुत अच्छे से तैयार हुआ था और हमारी ये जो ब्रेड्स हैं बिल्कुल नॉर्मल तवे पर ही सेका इसे हमने, फिर भी कितने अच्छे से सिक गई हैं। तो बस एक डेढ़ मिनट तक इस साइड से सेकने के बाद अब फाइनली हमारी ये mini breads तैयार हो गई हैं। अब हम इसे निकाल लेंगे एक प्लेट में और इसी तरह से पहले सारी ब्रेड्स को सेक लेंगे। तो इसके लिए वैसे ही नॉर्मल तवे पर बस डालना है, एक डेढ़ मिनट तक वेट करेंगे और दोनों साइड से इसे सेक लेंगे। तो बस सारी तैयारी हो गई है, हमारी ये स्टफिंग भी तैयार है, सैलड तैयार है, सॉस तैयार हो गई है, हमारी ब्रेड्स तैयार हो गई हैं। अब हमें एंड में सिर्फ एक काम करना है, वो है असेंबल करना, जिसके लिए सबसे पहले ये जो ब्रेड हमने बनाई है इसको ना हम सेंटर से कट करके इसमें एक पॉकेट जैसी बना लेंगे। आर पार कट नहीं करना है, पहले हल्का सा इस तरह से कट करके इसको नीचे डीप तक कट करेंगे ताकि एक इस तरह की पॉकेट जैसी बन जाए। आ इसके बाद अब हम इसमें सबसे पहले सॉस लगाएंगे। तो काफ़ी अच्छी क्वांटिटी में सॉस लगा के मैं इसको एक बार बंद कर रही हूँ ताकि दोनों साइड पे सॉस अच्छे से लग जाए। आ इसके बाद अब हम इसमें सबसे पहले डालेंगे अपना ये सैलड और इसको अच्छे से नीचे तक पुश करते हुए भर लेना है।
तो थोड़ा सा ये सैलड डालने के बाद अब ऊपर की बची हुई स्पेस में हम डाल देंगे अपनी ये यमी सी paneer tikka की स्टफिंग। आप देख रहे हो कि अभी से ही कितना यमी लग रहा है और मैं आपको बता नहीं सकती हूँ, बहुत ही ज़्यादा अच्छी खुशबू आ रही है मेरे पूरे घर में। तो पूरे अच्छे से दबा दबा कर स्टफिंग को भर लेंगे और इसी के साथ हमारी ये एक mini paneer tikka bread तैयार हो गई है। तो इसी तरह से बाकी की सारी ब्रेड्स को स्टफ़ कर लेना है। अच्छा, अब इसके बाद आप चाहो तो इन्हें इसी तरह से सर्व कर सकते हो, बट मैं क्या करूँगी ना, एक तवे पर हल्का सा बटर लगाकर या फिर आप ऑयल भी ले सकते हो, इसके साथ मैं इसे बस दोनों साइड से थोड़ा थोड़ा सा सेक लूँगी। इससे हमारी जो स्टफिंग थोड़ी सी ठंडी भी हुई होगी वो भी दोबारा से हल्की सी गर्म हो जाएगी। अच्छा, इस तरह से ना इन ब्रेड्स को आप थोड़ी देर पहले तक फिल भी करके रख सकते हो और जब भी आपको इसको सर्व करना है अपने गेस्ट को या घर वालों को, तो आप इस तरह से तवे पर इसे गर्म करिए और फिर इसे गर्मा गर्म सर्व करिए। ये सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। तो आपको जैसे भी पसंद हो आप वैसे इसे सर्व कर सकते हो। तो बस फाइनली तैयार हो गए हैं हमारे ये mini paneer tikka breads. आप देख रहे हो कि कितने यमी दिख रहे हैं ये और एकदम क्यूट लग रहे हैं ये देखने में, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। मेरे घर में ये सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद आई थी। आप ज़रूर ट्राई करिएगा इसे और हाँ, मेरे साथ फीडबैक ज़रूर शेयर करिएगा इस रेसिपी को बनाने के बाद, क्योंकि आपको ये बहुत ज़्यादा पसंद आएगी, ये मेरी गारंटी है। और पिक्चर्स आप इन सारी रेसिपीज़ की मेरे इंस्टाग्राम पे शेयर कर सकते हो। और अगर रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।